हेलो गाइस, आज की न्यू अपडेट आप देख सकते हैं DSSSB result 2024। अगर दोस्तों आपने DSSSB की तरफ से एग्ज़ाम दिया है जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए, सेक्शन ऑफिसर सिविल के लिए, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल इलेक्ट्रिकल के लिए, तो आज के डेट में इन सभी का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। सबसे पहले हम जानेंगे रिजल्ट के बारे में, रिजल्ट आपको कहाँ चेक करना है और इन सभी पोस्ट के लिए कितने cut off यहाँ पर गई है। तो दोस्तों एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जो आप सामने पोस्ट देख रहे हैं इनका कोड आपको यहाँ पर देख लेना है, आठ सौ एक बटे बाईस और आठ सौ चार बटे बाईस। ये वैकेंसी कब जारी की गई थी इसके माध्यम से आपको पता चल जाएगा कौन सा पोस्ट कोड आप यहाँ पर देख सकते हैं। और साथ ही दोस्तों हम जानेंगे कि डी आर एस पे DOCUMENTS आपको अपलोड कहाँ करने हैं, कैसे करने हैं, सभी पॉइंट पॉइंट आपको यहाँ पर बताई जाएगी। तो लास्ट तक वीडियो बन रही है और देखिए फुल प्रोसेस। सबसे पहले बात करेंगे नोटिस के बारे में, जो यहाँ पे नोटिस जारी किए गए हैं उसमें सभी आपको जानकारी मिल जाएगी। सबसे पहले आप देखेंगे असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल आठ सौ चार बटे कोड इसके माध्यम का। सबसे पहले क्या करना है आपको दोस्तों, DSSSB की साइट पे आ जाना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, डायरेक्टली पेज ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद थोड़ा उसको नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं दूसरे नंबर पर आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ये रहा नोटिस, आपको देख सकते हैं assistant engineer electrical under post आठ सौ चार बटे बाईस। तो क्लिक करके यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद में ये दोस्तों आपको पीडीएफ के माध्यम से ओपन हो जाएगा, ये रहा। अब दोस्तों इसमें बेसिक जानकारी, छोटी छोटी आपको जानकारी देखनी है तो मोटे मोटे शब्दों में आपको यहाँ पर चीज़ें बता देते हैं। कितनी पोस्ट थी, कभी वैकेंसी आई थी, कब इसका रिजल्ट जारी हुआ है। तो दोस्तों ये वैकेंसी आपकी आई थी 2022 में। कितनी टोटल पोस्ट थी, 10। जनरल और ओबीसी में पोस्ट दी गई थी। पोस्ट कोड अब दोस्तों आपने देख लिया है चार सौ आठ सौ चार बटे बाईस। आप थोड़ा नीचे आएंगे तो दोस्तों जो आपका एग्ज़ाम कराया गया था फर्स्ट, वो आपका 2022 में कराया गया था। सेकंड एग्ज़ाम आपका कराया गया था इसके माध्यम से 27/9/2023 में, जिसमें दोस्तों 80 कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था और कितने कैंडिडेट यहाँ पर सोलिसिट किए गए हैं 27 वैकेंसी के लिए, यहाँ देख सकते हैं 27 कैंडिडेट यहाँ पर सोलिसिट हो चुके हैं cut off के माध्यम से। Cut off आपकी कितनी रही है आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, ये रहा जनरल कैटेगरी में एक सौ चौहत्तर पॉइंट पचहत्तर यहाँ पर cut off आपकी रही है और ओबीसी में एक सौ बत्तीस पॉइंट पचहत्तर आपकी cut off रही है। यानी आपके जो वैकेंसी है 10 और कैंडिडेट हुए हैं सोलिसिटी 27। Cut off के माध्यम से सभी कैंडिडेट को यहाँ पर बुला लिया गया है। अब दोस्तों रिजल्ट आपको कहाँ चेक करना है, कैसे चेक करना है, वो आपको यहाँ पर लास्ट में बताएंगे। Cut off ने दोस्तों आपने जान लिया है कितने बच्चे यहाँ पर आपके cut off के माध्यम से इसमें सेलेक्ट किए गए हैं। आप थोड़ा स्क्रॉल नीचे आएंगे तो दोस्तों आप अब जानना है कि आपको DOCUMENTS कब से कब अपलोड करने हैं। जो इसमें कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं उनके बाद दोस्तों मैसेज पहुंच गया होगा, उनके ईमेल आईडी भी चेक कर सकते हैं। तो आपको DOCUMENTS यहाँ से 14 तारीख से स्टार्ट होने के बाद में 28 तारीख तक आप बीच में आपको DOCUMENTS अपलोड करने हैं। क्या क्या DOCUMENTS अपलोड करने हैं आप ये सभी यहाँ पे जानकारी दी गई है।
जैसा आप नोटिफिकेशन के माध्यम से सभी को जानकारी दी गई है DOCUMENTS अपलोड करने के लिए आपका सबसे पहले हाई स्कूल, आधार कार्ड और दोस्तों आपका फ़ोटो, एडमिट कार्ड जो आपने एग्ज़ाम देते हुए आपने दिया होगा, वो सभी ऐसी चीज़ें चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें आपको वहाँ पर अपलोड करनी होगी। अब दोस्तों सोच रहे होंगे आपका प्ले रिजल्ट कहाँ चेक करना है, तो आपको बता देते हैं सिंपली। रिजल्ट चेक करने के लिए DSSSB की दूसरी साइड दी गई है दोस्तों, ये रही। उसका लिंक आपका कब ओपन होगा आप यहाँ दिखा देते हैं, ये रहा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिला, डायरेक्टली पेज ओपन कर लेंगे। ये साइट दोस्तों बहुत वीक चल रही है, स्लो चल रही है, इस पर टेक्निकल इशू चल रहा है क्योंकि साइट पर बहुत लोड है, फॉर्म भी भरे जा रहे हैं और दोस्तों इसके साथ रिजल्ट भी अपले अपलोड किए जा रहे हैं और साथ में DOCUMENTS भी अपलोड किए जा रहे हैं। तो इसके माध्यम से आपको बहुत ध्यान से चीज़ें देखनी है और अपना रिजल्ट चेक करना है। चेक करने के लिए दोस्तों इस पेज को जैसा ओपन करेंगे आपको यहाँ पर साइन इन कर लेना है। साइन करने के बाद में कुछ बेसिक डिटेल आपको यहाँ पर भरनी है, आपको दिखा देते हैं। बहुत से कैंडिडेट सोच रहे होंगे यहाँ पर DOCUMENTS कैसे अपलोड होंगे, तो वो भी प्रक्रिया आपको यहाँ पर दिखा देते हैं। रिजल्ट देखने के लिए ही ये दोस्तों साइट आपको दिखाई दे दिखाई जा रही है। इसके माध्यम से यहाँ पर रिजल्ट आप जो कैंडिडेट शो लिस्टेड किए गए हैं उनके वहाँ पर cut off के माध्यम से सभी रिजल्ट आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। सिंपली दोस्तों यहाँ पर क्या डिटेल फिल करनी है आपको बता देते हैं। जैसे आपका साइन पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ डिटेल भरनी है, जैसे हाई स्कूल का रोल नंबर, हाई स्कूल आपने कब पास की थी, ईयर और दोस्तों का पासवर्ड और साथ में कैचअप कोड, ये सभी डिटेल आपको यहाँ पर भर लेनी है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा रजिस्टर्ड यूजर, जैसे पहले से मेरे रजिस्टर्ड यूज़र हैं तो आपको date of birth, roll number, कब पास करी आपने की थी और पासवर्ड। बहुत से कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनके पास पासवर्ड नहीं होगा, भूल गए होंगे, तो क्या करेंगे ऐसे पासवर्ड फॉरगेट करके अपना बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर फिल कर सकते हैं। कैचअप कोड के लिए यहाँ पर साइन करेंगे। साइन करने के बाद में दोस्तों क्या होगा, आपके सामने मेन डैशबोर्ड ओपन हो जाएगी, आपकी बैच डैशबोर्ड हो जाएगी। तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा दोस्तों तीन नंबर पर यहाँ पे एप्लीकेशन आपको दिखाई देगी, यहाँ आपको दिखाएगा D R S documents upload. उसके बाद देखो तो दिखाई देगा आपको यहाँ पर व्यू रिजल्ट। व्यू रिजल्ट पर आप क्लिक करेंगे, जिस पोस्ट का रिजल्ट निकालना चाहते हैं उसे दोस्तों आपको वहाँ पर रिजल्ट क्लिक करेंगे। सेकंड टायर, फर्स्ट टायर, तो दोस्तों सेकंड टायर का रिजल्ट निकालना है आपको वहाँ पर ओपन हो जाएगा क्लिक करने के बाद में। अब होने के बाद में आप cut off मार्क्स देख सकते हैं। अगर आप क्लियर पास हैं, सोलिसिट पास किए कर चुके हैं, cut off के माध्यम one seventy four point seventy five से आपको cut off ज़्यादा हैं तो मान लीजिए आप यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके हैं। अब दोस्तों क्या करना हो आपको यहाँ पर बता देते हैं। सिंपली DOCUMENTS अपलोड करने के लिए आपको दिखाई देगा दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आपको दिखाई देगा, फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको दिखाई देगा D R S apply online. तो दोस्तों आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर करना है, जहाँ लिखना है ई डोज लिखा हुआ है तो उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको बेसिक डिटेल ओपन हो जाएगी।
Documents अपलोड करने के लिए। जो जो चीज़ आपको वहाँ पर दी गई है सभी मैंडेटरी होगी, आपको वहाँ पर अपलोड करना है। अब दोस्तों चलते हैं सेकंड वाले ऑप्शन पर, जहाँ आपको रिजल्ट दिया गया है जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए, सेक्शन ऑफिसर सिविल के लिए। पोस्ट कोड दोस्तों यहाँ पर चेक करेंगे, पोस्ट कोड पहले यहाँ पर देख लेंगे, ये रहा आठ सौ एक बटे बाईस। इसके माध्यम से आपको DOCUMENTS UPLOAD करने हैं, कैसे करने हैं आपको आपको बता दिया गया है। इसमें आप जाके प्रक्रिया देख लीजिए। यहाँ से डाउनलोड करने के लिए बाद आपको यहाँ पर दोस्तों ये पीडीएफ के माध्यम से ओपन हो जाएगा। हमने पहले से ओपन किया, आप यहाँ पर दिखा देते हैं आपको, ये रही। तो इसमें दोस्तों वही प्रक्रिया आप जानेंगे। ये वैकेंसी दोस्तों कब जारी की गई थी, आठ सौ एक कोड बटे बाईस की, ये रही। कितनी वैकेंसी दोस्तों के अंदर जारी की गई थी सबसे पहले यहाँ पे जान लीजिए। वैकेंसी आपकी आई थी दो हज़ार बाईस में, चार सौ सत्तर वैकेंसी थी, ई डब्ल्यू एस में फिफ्टी फोर थी, जनरल में दो सौ सात थी, ओ बी सी में एक सौ पंद्रह थी, एस सी में एक सौ पिछहत्तर थी नॉर्मली, एस टी में आपकी ट्वेंटी सिक्स थी और फिजिकल हैंडीकैप वैकेंसी यहाँ पर दी गई थी। टोटल वैकेंसी दोस्तों आपकी हुई चार सौ सतहत्तर। फर्स्ट एग्जाम आपको एग्जाम आपको कब कराया गया था, सेकंड एग्जाम कब कराया गया था, सभी डिटेल आपको यहाँ पर दी गई है। इसके बाद थोड़ा नीचे आएंगे, जो कैंडिडेट यहाँ पर सोलिस्ट किए गए हैं, सेकंड आपका एग्जाम देख सकते हैं आप कब कराया गया था DSSSB के द्वारा। ये रहा दोस्तों सत्ताईस सितंबर दो हज़ार तेईस में आपका एग्जाम कराया गया था। इस माध्यम से जो कैंडिडेट यहाँ पर सोलिस्ट किए गए हैं उनका दोस्तों यहाँ पर रिजल्ट उसी वेबसाइट आपको देखना होगा जो मैंने आपको बताया हुआ था। अब थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पहले देखेंगे यहाँ पर दोस्तों कितनी कैटेगरी में वैकेंसी दी गई है। एमसीडी में कितनी वैकेंसी है, दिल्ली एग्रीकल्चर में कितनी वैकेंसी है, दिल्ली अर्बन में कितनी वैकेंसी है, तो सभी स्ट्रक्चर यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये रहा, ऊपर से नीचे की ओर आप यहाँ पर देखना होगा। फिजिकल हैंडीकैप के माध्यम से सभी वैकेंसी आपको दी गई है और टोटल वैकेंसी आपकी होगी यहाँ पर यही चार सौ सत्रह। और थोड़ा नीचे आएंगे तो दोस्तों आपको देखने को मिलेगी cut off. जो cut off है दोस्तों यहाँ पर जारी की गई है वो आपके सेकंड टायर के हिसाब से ही जारी की गई है। जनरल में एक सौ पंद्रह है, ई डब्ल्यू एस में एक सौ छः है, ओ बी सी में सत्तर है, एस सी में नाइन्टी एट है, एस टी में आपको एक सौ पंद्रह दी गई है और फिजिकल हैंडीकैप के माध्यम से आप देख सकते हैं एक्स सर्विसमैन की भी यहाँ पर वैकेंसी दी गई है। दो सौ मार्क्स में से आपके नंबर मिले हैं। अब दोस्तों सोच रहे होंगे आपको यहाँ पर रिजल्ट कैसे अपलोड करना है, कहाँ देखना है, DOCUMENTS कैसे अपलोड करने होंगे, तो आपको बता देते हैं। सिंपली इसमें एक डेट दी गई है आपको DOCUMENTS UPLOAD करने के लिए। लिंक आपका जो एक्टिव हो जाएगा वो पंद्रह मार्च से एक्टिव हो जाएगा और उनतीस तारीख के बीच में आप DOCUMENTS UPLOAD करने होंगे। अगर किसी कारण से आप अपलोड नहीं कर पाते हैं तो दोस्तों इनके द्वारा आप रिजेक्ट माने जाएंगे, आपको सोलिस्ट नहीं किया जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब सो कैंडिडेट सोच रहे होंगे रिजल्ट आपको कहाँ देखना है, तो दोस्तों आपको बता देते हैं। रिजल्ट देखने के लिए वही आपको साइट पर आना होगा, इस जगह पर। इस जगह पर कुछ आपको बेसिक डिटेल भरनी होगी साइन इन करके, वही प्रक्रिया आपको बतानी बता देते हैं।
सिंपली वो आपको जैसे डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा तो आपको दिखाई देगा नीचे व्यू रिजल्ट। जिस पोस्ट का भी रिजल्ट चेक करना चाहते हैं, जूनियर इंजीनियर का, सैनिक इंजीनियर का, तो वहाँ जाकर अपना एकदम रिजल्ट चेक कर सकते हैं। कितने मार्क्स आपके हैं, cut off के हिसाब से पास हैं, तो समझ लीजिए आप यहाँ पर पास हो चुके हैं। आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है। तो ई डोस आपको वहाँ पर दिखाई देगा रिजल्ट के बराबर में, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको बेसिक डिटेल आपको सामने दिखाई देगी, पीडीएफ के माध्यम से और फोटो के माध्यम से आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। Aadhaar card, photo, admit card, sign और दोस्तों जो आपको जो एजुकेशन डिटेल होगी, साथ कैस्ट सर्टिफिकेट होगा, वो सभी आपको अपलोड करनी है। तो उस माध्यम से सभी प्रक्रिया आपको बता दी गई है। रिजल्ट आपको कहाँ चेक करना है, cut off आपकी क्या रही है, डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करने हैं। तो दोस्तों ऐसी छोटी छोटी आपको जानकारी दी गई है। इसी माध्यम से कोई समस्या आपको आए कमेंट उस कमेंट कर सकते हैं, आपकी हेल्प की जाएगी। तो दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, यहाँ पर दोस्तों लॉगिन करने के बाद में ये प्रक्रिया बहुत ध्यान से भरनी है, क्योंकि दोस्तों वेबसाइट बहुत वीक चल रही है, टेक्निकल इशू चल रहे हैं, जैसे मैं शुरू में आपको बताया था। इसमें दोस्तों फॉर्म भी अप्लाई हो रहे हैं, रिजल्ट भी आ रहे हैं और डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए जा रहे हैं। तो इस माध्यम से अच्छे से डिटेल फिल करेंगे। किसी भी समस्या आपको आती है रिजल्ट चेक करने में तो आपकी हेल्प की जाएगी। तो दोस्तों ये सभी डिटेल आपको जो दी गई है, मेरी दी गई जानकारी से संतुष्ट हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर सपोर्ट बनाए रखें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसी नई नई अपडेट देखने के लिए। और दोस्तों New Job जानने की लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम के माध्यम से आप जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।